इस वक्त मैं जन्पत गाजीपूर के नेशनल हाईवे गाजीपूर उजियार भरोली 31 पे इस्तित यूथ रूलर इंटर्पेरियर फाउंडेशन जो लिखा हुआ है और उनके माध्धम से अश्च तहीज फार्म प्रिडिशर्स कंपणी लिमिटेड बनी वी है और इस कंपण संजेश शेरपूरिया को बिगत दिनों रात में स्टियफ ने ग्रिफटार कर लिया है और ग्रिफटार करने के वाद जाहिर हुआ है कि संजेश शेरपूरिया दोरा इस तरह की संस्ताइं बना करके सरकार और जंता को ठंगने का प्रयास किया जा रहा था ये मेरी बात नही है ये बात खुद एस्टी एफ के असिस्टेंट डारेक्टर एस्टी एफ के एडी जी अमिताब यस्जी का के अनुसार और इस गिरफतारी के बाद उनके द्वारा जो बयान दिया गया है और जो पूरे अख़वार में तमाम मेडिया में खबरे चल रही है कि उनके द्वारा सरकार को काफी चुना लगाया गया है सरकार के बड़े जो मिनिस्टर थे उनके साथ फोटो भी मनाया गया है फोटो में के जरिये से ये जांच का भी से है लेकिन आप देखिए क्या काम है खुद आप देख सकते हैं इतनी बड़ी कमपनी तो जरूर काइम कर दिया गया इस कमपनी के अंदर देखिए सिर्फ पेड लगे वे हैं और पेड के साथ साथ में कुछ चबुत्रे बने वे हैं और दखाया जा रहा है दखाया गया होगा कि बहुत बड़ी कमपनी लगी भी है शायद इसी लिए सिर्फ द्वारा उन्हें ग्रेफटार किया गया है अब देखना कि सिर्फ द्वारा जो ग्रेफटारी की गई है अपना सबूत कितना पेश कर पाती है हाँ ये जरूर है कि नेशनल हाईवे जनपत गाजीपूर के पुन्डेशर के पास ये उनकी कमपनी है और इस कमपनी के ऐसी तरह कंपनी पूरे भारत में फैली भी है और उस फैली कंपनीयों के माध्धम से कितने नौजमानों को रोज़गार दिया गया है यह भी सोचने की बात है और एक कंपनी के द्वारा जो अब तक की यहां पर बच्चों को बच्चों को सिर्फ ठेला लगा करके चाय बेच पूरे भारत के नौजमान अगर यह सी तरह पर लिक करकर के ठेला लगाएंगे और चाय बेचेंगे पकोड़ा बेचेंगे तो उसके प्रहाई का क्या मानि रह जाता है यह भी सोचने की बात है मैं सिर्फ इतना ही जानना के लिए 22 निकला है कि जो संजेश शिरपूरिया का गाजीपूर में एक बड़ा नाम था क्या किसी साजिश के तहतु से फताया गया है क्या कुसी इस बड़े नाम को किसी की नदर लग गई है कि वो यूथ के अंदर में एक ज़द्बा दे रहे थे क्या उसे किस तरह से ढहा जाए बड़नाम किया जाए यह तमाम चीज़ें जांत की विसें हैं और जाचने के बाद यकिनन पता चलेगा संजेश शीर पूरिया द्वारा पूरे जनपत गाजी पूर्क भी नहीं पूरे भारत के नौजमानों को पकोड़ा देकर समुसा च्छानने का जो प्रोग्राम था कि इतना सफल हुआ है कि इतना सफल हुआ है 22 नीउस के लिए जा कमले सिंग्या दो कब से काम करें यहां पर हो गया च्छे महिने क्या करते हैं जाड़ू मारते हैं और देख भाल करते हैं यह बना हुआ है थोने के लिए नहीं यह बना हुआ है कि बैपारी को बैठने के लिए बैचने के लिए अच्छा इसके बाद तो नहीं है क्या तरफार मिलती आपको नव हाजार रुपया तो इस कंपणी जो लिमिटेट बनाए गया है इसका कोई और काम नहीं है क्या तो आज शहीं सब्सक्राइब करके प्रिद्शर कंपणी ने यह तो कंपणी बना करके समाई बेचती है पेपारी कोन आता जाते है क्या किर्शी मंडी बनाए है क्या गया अब की आगे से खुला बुऩा है उनको नहीं पठा होगा प्योंकि हमकर तो रखा गया है तो अपना मैं काम करता हूं वह तो आते हैं नहीं बारा घंटा रहते हैं और नैटमे दूसरा आता है ते भी खर आरे हंटा के रहे हैं जह देखा आपने सरकार की क्या पॉईशन है रुपिये में बारा हजार अफरा हंटा 9000 में तंखा़ में सरकार नौजवानों को एजिए जतरा बारा हेज़ yeniéta नौज़मानों को रखना चाहती है कंपणी में यही कमपनी पूरे भारत में ऐसे ही कमपनी बनेगी जो 12 घंटा काम कराएगी और 9000 रुपया तनखा देगी अब भारत का युवा समझेगा कि क्या 12 घंटा काम 9000 में करने के लाइक होगा या नहीं होगा धन्यवाद अब बें मजूद हूँ और शेरपूर गाउं से उस्किल से तक्रूर दूरी पर है यहां पर गाउं और जैसा कि आज पूरी में च्छाय हुआ है कि शेरपूर के रहने वाले संजे शेरपूरिया के रिफ्तार भोगे हैं फ्राड जानती है और उसके जो अजिकारी है वो जान नेता थे और चुनाव अणने की वह उनकी कुछ मशाथ थी बच्चों को शिच्छा न दे करके जिनाच आ रहे थे वह आपका इसानी चाही बेचो और ये वेचो खेला लगाओ ने क्या करना है सरकारे चाही बेचवार रही है थेला लगवार है शंजेर लगवार है कौंचा गलत काम कर रहे हैं बच्पा के लिए है आप बताना चाहता हूं कि संजीय से तुलिया को गिरिफतार के लिए है तरकार में इस आरोप पे कि वो खरजी बहुत काम कर रहे है तो खाधरी काम कर रहे है इसके वर्का काना है परचे तो पहले तो इस उखराम सी म्यादो अमरा नाम है महंदावधासिन महंदावधामे कंच्रवत रहने वाला है वो तो सरकार ही के आदमी है पहले ही सी जनकारी ठाकी वो जो ऑन सरकार के बोटाला ही में चला है म uso 5そんな Bakger 109 C Burtonas उत्तरपदे जरकारथ कि इंगर करीप चछ करीप जितना कुछ हुआ है और जी कने लुद दर्माज कि कितने बुंदा है कितने बदमा से रच्टर्ड तो माली यह कि माली योगी साहब को अपना मुखिनमा उठा लिए और इनका भी चैनल पर बीचल आए कौन सुनने वाला इनका भी चल रहा है कहां तो इनका 60 फिटे के डूलिकेट तो आइसा सरकार हम कभी नहीं देखे थे कि प्रधान मंत्री आत्वा है कि खोला लेकर आये हैं खोला लेकर चले जाएंगे हम लोग देते देते थक हैं हम लोग बिकलांग आदमी इन लोंका जो एक तनखा बढ़ रहा है जो एक पूरा यहलकाप्टर से की देश दोड रहा है और इधर भूखे जंता मर रही है अब ब बार बार भी देश चिन नहीं तो कहां तो कहां दोड रहा है देश में फरम बना रहा है अपना भोशला बना रहे है देश दला दर्धान के आदमीं की पास 50% कम से कम 50% लोग खाते में पैसा नहीं है जूठे आसा धराग कि खाता में 15,000 रुपिया जमा कर देंगे यह कर द सकत जिरो बैलंस के रहने वाले हैं और चंज में प्रोगाम चलाय तक है तो को क्या कहा थो वो चलाये थे तहों सरकार को पैसा NES Monsieur skaar का पैसा है। छोगी ओओधाया, जेश सेर्फुरिया, यह से पर्धनमंत्रीं हो यह जर आई है भी सोराइक, नहीν होता है। वैसे से मशीन यहाँ तो पाएं करल का नाचा है। जनता के बीच में थैणिया थैयर जूनाव कराएं के जंता की बीच में हम बिकलागों के चाइलिंग दे रहा है कि जितना जो है कि पुरे वीडिया में ख़वर चली भी है कि यहां के करीब के गाउं के रहने वाले संजे शेर्पूरिया को गिरिफदार कर लिया गया है उनके फ्राड करने से तो जो यहां के शिप्र के लोग हैं वो यहां पर आये मीटे पुर Eskazi के कहई के नौजमानों को वो प्पोला हुआ कि लिए खास सरा देते हैं इसलीया стना भात नहीं कर रहे घृ और यह इंथाम कर रहेते और कंपरीयां बनां कर जिने वह नहीं है अभूर्त को आन्यकर हुआ है तुमश्कार मैं आप से पताना चाहूंगा आपके मात्म से जोगी उपर लगाया गया है उनके द्वारा कहीना कहीं यह राजनेतिक भू है और भाया कहीना कहीं निड्दोशाबिक होंगे और उनके उपर जो भी आरोप प्रत्यारोप लगाए गए हैं कहीं न कहीं राजनेटिक मामलों के ये मुद्दे हैं और परकार के सामने आएगी तानों पे बड़ी भरोसा है